नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, यदि हम अभी उत्तर बिहार के बड़े बड़े रेलवे स्टेशनों की बात करें जहां से आपको ट्रेनें मिल जाएंगी, तो इसमें आपको जयनगर, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, रक्सौल, बरौनी इत्यादि रेलवे स्टेशन देखने को मिलेंगे। लेकिन दोस्तों, बहुत जल्द हमारे उत्तर बिहार में चलने वाली है इंटरनेशनल ट्रेन, जो कि जाएगी दिल्ली तक, यानी कि जनकपुर से दिल्ली के लिए रेगुलर ट्रेन, यानी कि ऐसी ट्रेन जो कि चलेगी हमेशा। दोस्तों, आज हम इसी में बात करेंगे कि कब से ये ट्रेन चलेगी, क्या होगा इस ट्रेन का रूट। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं चाहूंगा कि यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट करके आप अपनी राय इस ट्रेन के बारे में जरूर बताएं कि क्या यहाँ पे इंटरनेशनल ट्रेन को चलना चाहिए और यदि इसे चलना चाहिए तो इसे बिहार और देश के किस रूट से चलना चाहिए। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे बात करें एक्शन की, तो नेपाल रेलवे प्लानिंग कर रहा है कि जनकपुर से नई दिल्ली के लिए ट्रेन को चालू किया जाए। दोस्तों, इसके लिए जो पहल है वो हमारे भारतीय रेलवे के ही एक जोन नेपाल रेलवे, यानी कि नेपाल रेलवे भारतीय रेलवे का एक नया जोन है, उसके जीएम ने की है, जिनका नाम है निरंजन झा। दोस्तों, यहाँ पे एक लेटर लिखा गया है रेल मिनिस्ट्री को, जिसमें यह डिमांड की गई है कि भारत सरकार यानी कि इंडियन गवर्नमेंट चालू करे जनकपुर से नई दिल्ली के लिए एक डेली ट्रेन जो कि जनकपुर से खुले। उसके बाद जो यात्री है वो जयनगर में उतरे और जयनगर में उतरने के बाद उनका वेरिफिकेशन हो, जो कि जनरल रूल हो, और फिर से वो जयनगर में चढ़े और वो ट्रेन नई दिल्ली तक जाए। दोस्तों, यहाँ पे उन्होंने प्रस्तावित रूट भी बताया है, जो कि है वाया बरौनी होते हुए, पटना होते हुए। दोस्तों, ये जो ट्रेन है यदि चालू होती है तो इसका जो फायदा है सिर्फ और सिर्फ नेपाल के यात्री नहीं उठाएंगे, इसका अधिकतर जो फायदा है वो हमारे बिहार के यात्री ही उठाएंगे, क्योंकि ये ट्रेन जयनगर दरभंगा होते हुए जाएगी। दोस्तों, हमें उम्मीद करनी होगी कि इस ट्रेन को अप्रूवल मिलेगी। वैसे इस बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। इतना ही मिलेंगे साथ, जय हिंद, जय।